एक वक्त सदेव ये जानकर विश्राम करें कि कोई है जो सदेव उसका थ्यान रखता है वक्त की वक्ति और उसकी शर्था से प्रसन्न होगा उसके राते उसे दर्शन अवश्य देते कि तो कब इस रूप में और किस परिस्थिती में इसका पूर्व ग्यान होना वक्त के लिए संभब नहीं होता जब जब भक्त भगवान का थ्यान करता है तब तब भगवान भक्त का थ्यान रखते कि तो जिश्थन भक्त भगवान का थ्यान नहीं करता तब भी भगवान भक्त का थ्यान रखते है इसलिए तुम्हारा ये कथन उच्छे थेनदे, मैं व्यस्त हूँ, और मैं चिरन तनकाल से लेके चिरकाल तक व्यस्त रहूँगा, प्रत्येक शत, प्रत्येक बक्त का ध्यान रखते हूँ. जिसके कारण स्वार्थ, फिनाश, कुरूर्था, अशान्ति और भय में वृद्धी हो, वो अज्ञान है। किन्तु जो व्यक्ति को अधार, निर्भीक, सेंशीद और विनम्र बनाएं, वही ज्ञान है। अज्ञान की शक्तियां तुर उप्योग करने हे तू प्रेरित करती है। किन्तु जो अपनी शक्ति हूँ, और अपने सामर्थिके प्रते, अपने उत्तरदाइत वोग को समझाए। जुना केवल अपने अपितु अपने से पहले, संसार के उद्दार हे तू प्रत्साहित कर, वो ग्यान है। ज्ञान का मूल उद्देश ही परोपकार है, स्रिजन है। दूसरों की भावनाओं को समझना, उनका आदर करना, यही ज्ञान है। क्योंकि ज्ञान हामेना केवल अपने, अपितु दूसरों की दुख और सुख के प्रती भी सम्वेदंशील बनाता। किन्तु जो दूसरों की भावनाओं का नादर के, उसे ज्ञान की श्रेनी में कैसे रखा जा सकता। अज्ञान के कारण व्यक्ति सांसारिक्ता में बंदता जाता। वो माया में उलचता जाता। अज्ञान परमसत्य से दूर ले जाने का माध्यमा। किन्तो ज्ञान व्यक्ति को परमसत्य की और ले जाता। ज्ञान मुक्ति दायक है। मुक्ष का मार्ग है। और इस मुक्ति दायक ग्यान का सर्वोच रूप है। आत्म ग्यान। और यही ग्यान की पूनता भी है। क्या व्यक्ति अपने को समर्पित करते है। छोड़ते अंकार को। तो भरमकी इच्छा ही पूर्ण होती है। और अभी भी वही फलत हो रही है। ऐसा नहीं है कि अम उससे भिन फलत करानेंगे। लेकिन व्यक्ति भिन भलत कराने में लड़ेंग, तूटेंग, नश्टू। कुछ भी सुनने और समझने के लिए। मन का मौन रहना आवश्यक है। किन्तु मन मौन रहना नहीं जानता है। वो तो निरंतर कुछ न कुछ कहता रहता है। प्रतिपत्त। शब्दों का आक्रमन चलता रहता है मन मनौन। और यही आक्रमन है जिसके कारण व्यक्ति। कभी भी शब्दों के परे नहीं जानता। जहां जीवन की सत्यता का बुट। उसकी प्रतिक्षा कर रहा होता। कभी भी किसी व्यक्ति का विवेक। यदि आप स्वयम यहां कैलाश में उपस्थे थें, तो प्रतिदीन का संध्यकाल पूजन आपके समक्ष क्यों नहीं होता है। पूजित का साक्षात सामने होना मन को भटकने नहीं देता है। कि तुझो सच्चे भक्त है। अगवान तो उनके मन में उनके हृदे में निवास करता है। जिनके हिदे में श्रता है। उनके लिए पूजा करने हैं तो अपने अराध्य का साक्षात सामने होना आनिवादे नहीं। वो तो अपने मन के नेत्रों से प्रतिपल उनके दर्शन पा रहे है। उनकी प्रतिक अनुभूती में भगवान है। जुखांत्रिक होता है, संतोः शांत्रिक होता है। उन्हें वारी तत्वों से रेखांके तुर परिभाश्यत नहीं किया जा सकता। आकार से नहीं पाया जा सकता। आकार के आधार पर केवला हंकार ही उत्वन होता। क्यूंकि आकार से तुलना करने का संधर्व पराप्त हो जाता। यदि तुम्हारा आकार छोटा, तो तुमसे भी छोटा कोई ने कोई अवश्य होगा। और यदि उसी प्रकार तुम विशालो तो तुमसे भी विशाल इस संसार में कोई न कोई अवश्य होगा इसलिए शरीर या आकार की तुलना करना कभी भी शास्वत सुख का अधार नहीं बन सकता युद्ध किसी व्यक्ती से नहीं कि दिश्ट मान सिकता से हो युद्ध में संकर्ष अच्छाई या बुराई का नहीं होता हुद्ध सभी में अच्छाई है और बुराई भी है पुद्ध युद्ध तो विचार धाराओं का उधार यक्ती अपने पराक्रम अपने शमता पर आई है भी में अपने शमता पर युद्ध तो भी है बुराई युद्ध दो विगने शमता पर दो पराक्रम का उ़ बुद्ध लाहक का अ